The fascinating world on of predator attacks. A deep dive by Cool Edge World. वन्यजीव प्रेमियों, कूल एज वर्ल्ड पर एक और रोमांचक एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं आपका मेजबान शमरूज खान हूँ। आज हम प्रीडेटर अटैक्स के रोमांचक ब्रह्मांड में गोता लगाएँगे। वे जिस सरासर शक्ति और चालाक रणनीतियों का उपयोग करते हैं, वह विस्मयकारी से कम नहीं है। फोर शिकारी केवल पाश्विक बल के बारे में नहीं होते। वे बुद्धिमान प्राणी हैं, ऐसी रणनीति अपनाते हैं जिससे सेना का जनरल शर्मिंदा हो जाए। अफ्रीकी मैदान इन रणनीतियों की एक श्रृंखला का प्रदर्शन करते हैं, जहाँ जंगल का राजा शेर सर्वोच्च शासन करता है। अपनी शक्तिशाली दहाड़ और राजसी अयाल के लिए जाने जाने वाले शेरों ने शिकार के ऐसे तरीके ईजाद किए हैं जो वास्तव में आकर्षक हैं। सौर सेना की एक टुकड़ी की तरह ही शेरों का एक दल समन्वय बनाकर काम करता है। वे अपने शिकार को घेर लेते हैं, भागने के संभावित रास्ते बंद कर देते हैं। उनकी नजरें हमेशा लक्ष्य पर होती हैं। वे इतनी तेजी से हमला करते हैं कि समझ पाना मुश्किल होता है और प्रभावशाली ताकत से अपने शिकार पर हमला करते हैं। शुष्क अफ्रीकी मैदानों से ठंडे आर्कटिक की ओर बढ़ते हुए हमारा सामना ध्रुवीय भालू से होता है। ध्रुवीय भालू, ये प्रतीत होने वाले प्यारे दिग्गज, पृथ्वी पर सबसे कुशल शिकारियों में से एक हैं। अपने सफेद फर के साथ बर्फ के खिलाफ सही छलावरण प्रदान करते हुए वे सील पर छिपते हैं, जो उनका प्राथमिक भोजन स्रोत है। अचानक गति आती है और इससे पहले कि सील को इसका पता चले, वह एक ध्रुवीय भालू की घातक पकड़ में है। जमीन से लेकर खुले समुद्र तक ग्रेट व्हाइट शार्क एक शिकारी है जिसे किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है। अपनी भयानक गति और बेहद तेज दांतों के लिए जाने जाने वाले ग्रेट व्हाइट्स ने घात लगाने की कला में महारत हासिल कर ली है। अचानक ऊर्ध्वाधर हमला शुरू करने से पहले वे अक्सर सीलबंद शिकार के नीचे छिप जाते हैं, कभी-कभी खुद को पूरी तरह से पानी से बाहर खींच लेते हैं। लेकिन हम केवल बड़े ग्लैमरस शिकारियों पर ध्यान केंद्रित नहीं कर रहे हैं। प्रेयरिंग मेंटिस, एक छोटा कीट, अपने आप में एक घातक शिकारी है। ये नाजुक जीव बैठो और इंतजार करो की रणनीति अपनाते हैं, पर्यावरण के साथ घुल-मिल जाते हैं और तब हमला करते हैं जब शिकार को इसकी कम से कम उम्मीद होती है। विशाल व्हेल से लेकर छोटे प्रार्थना करने वाले मंटिस तक प्रत्येक शिकारी का अपना अनूठा दृष्टिकोण होता है। कुछ लोग शुद्ध ताकत पर भरोसा करते हैं, कुछ गति पर, जबकि कुछ अपने भोजन को सुरक्षित करने के लिए छलावरण या आश्चर्य का उपयोग करते हैं। शिकारियों के हमलों की दुनिया प्रकृति में मौजूद विविधता की गवाही देती है। प्रत्येक प्रजाति, प्रत्येक व्यक्ति मेज पर कुछ अनोखा लाता है जो जीवन के नाजुक संतुलन में योगदान देता है।
शिकारी और शिकार के बीच की यह मनोरम गतिशीलता हमारे ग्रह के पारिस्थितिकी तंत्र का आधार बनती है। आज अपनी यात्राओं के दौरान हमने बमुश्किल इस विशाल दिलचस्प दुनिया की सतह को खरोंचा है। हर शिकारी हर हमले के पास बताने के लिए एक कहानी होती है, देने के लिए एक सबक होता है। जीवित रहने की कहानी, अनुकूलन की कहानी, जीने की अदम्य इच्छा का प्रमाण। इन आकर्षक रणनीतियों के माध्यम से प्रत्येक शिकारी अपने अनूठे तरीके से अपनी प्रजाति का अस्तित्व सुनिश्चित करता है। जैसे जैसे हम इन रणनीतियों में गहराई से उतरते हैं, हमें न केवल जीवित रहने की कहानियां मिलती हैं, बल्कि टीम वर्क, रणनीति और अनुकूलन के सबक भी मिलते हैं। हम प्रकृति को उसकी पूरी अपरिष्कृत, अनफिल्टर्ड महिमा में देखते हैं, एक ऐसा दृश्य जो आश्चर्यचकित करना कभी बंद नहीं करता। जैसे ही हम इस एपिसोड को समाप्त करते हैं, याद रखें, यह प्रीडेटर हमलों की दुनिया की एक झलक मात्र है। अनगिनत प्रजातियां हैं, अनगिनत रणनीतियां अभी भी खोजी जानी बाकी हैं, अनगिनत कहानियां अभी भी बताई जानी बाकी हैं। तो प्रकृति की आकर्षक दुनिया की इस यात्रा पर शमरूज खान मेरे साथ जुड़े रहें। 33 आइए हमारे ग्रह की अनकही कहानियों को उजागर करने के लिए, अधिक जानने के लिए गहराई से गोता लगाना जारी रखें। प्रकृति की कच्ची शक्ति इन शिकारियों की चालाक रणनीतियों को आपको मोहित और साजिश करने दें। 35 इस तरह की अधिक रोमांचक सामग्री के लिए cool एज वर्ल्ड को लाइक, शेयर और subscribe करना न भूलें। 36 आपका समर्थन हमें आपके लिए यह अद्भुत सामग्री लाने में मदद करता है। 37 हमारे अगले एपिसोड के लिए बने रहें, जहां हम अपने अविश्वसनीय ग्रह के एक और रोमांचक पहलू का पता लगाएंगे। 38 तब तक अन्वेषण करते रहें, प्रश्न करते रहें और आश्चर्य की भावना को जीवित रखें। 39 यह शमरूज खान है जो cool एज वर्ल्ड से प्रस्थान कर रहा है, जहां हम प्रकृति के चमत्कारों को सीधे आपकी स्क्रीन पर लाते हैं। हम जल्द ही अपने लुभावने ग्रह के जंगली, अदम्य कोनों में फिर से मिलेंगे। तब तक उत्सुक बने रहें।